Hello friends, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में।
आज हम बनाने वाले बहुत ही healthy tasty pesarattu means moong dal का डोसा। इसके लिए मैंने लिया है एक कटोरी खड़ा मूंग। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप धुली हुई मूंग दाल भी ले सकते हो, बट ये रहेगा तो डोसा बहुत tasty बनेगा और हेल्दी भी रहेगा। अब मैंने मूंग दाल को धो लिया है। धो के अब मैं इसमें दो टीस्पून चावल डाल रही हूँ। ये नॉर्मल चावल है। डाल के एक बार और धो के इसे मैं पाँच घंटे या चार घंटे के लिए भीगने रख दूँगी। आप चाहो तो इसे ओवरनाइट भी भिगा के नेक्स्ट डे मॉर्निंग ग्राइंड करके डायरेक्ट बना सकते हो। अभी मैं इसको रख रही हूँ भीगने के लिए। पाँच घंटे बाद मैं चेक कर रही हूँ, दाल काफ़ी अच्छे से भीग गया है। अब मैं इसको मिक्सी के जार में डाल के ग्राइंड करूँगी। ग्राइंड करते समय मैं इसमें थोड़ा सा अदरक, हरी मिर्च और जीरा डाल के ग्राइंड करूँगी। आप चाहो तो डायरेक्ट ऐसे भी ग्राइंड कर सकते हो, बट अदरक और हरी मिर्च डालने से टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। ऐसे बनाने से बिना चटनी के भी आप खा सकते हो, अच्छा लगेगा। अब ये काफ़ी अच्छे से ग्राइंड हो गया। इसको हमें चिकना ग्राइंड करना है। अब मैं इसको निकाल रही हूँ बाउल में। बाउल में निकाल के इसमें मैं थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ। नमक डाल के मिक्स कर रही हूँ। इसका बैटर ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, गाढ़ा नहीं होना चाहिए, जैसे कि ये थोड़ा सा गाढ़ा है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के पतला कर रही हूँ। अगर ज़्यादा गाढ़ा रहेगा तो तवे के ऊपर डालने से अच्छे से स्प्रेड नहीं हो पाएगा। अब ये काफ़ी अच्छे से है, मतलब इसका जो कंसिस्टेंसी है वो परफेक्ट है। मैं इसको रख रही हूँ साइड में। अब ये है प्याज, हरी मिर्च, धनिया पत्ती, इनको मैं आपस में मिक्स कर रही हूँ। इसको हम लोग डोसे के ऊपर डालेंगे और थोड़ा सा जीरा भी डालेंगे। अब मैंने तवा गर्म होने रख दिया है, उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल के टिश्यू पेपर से क्लीन कर रही हूँ ताकि जो तवे का टेम्परेचर है वो नॉर्मल हो जाए। उसके बाद मैंने एक स्पून बैटर लिया है, तवे के ऊपर डाल के इसको एकदम गोल अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ। जितना मतलब पतला आप कर सकते हो उतना आप कर लेना। उसके बाद मैंने इसके ऊपर डाला है थोड़ा सा जीरा, फिर उसके बाद प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ती को जिसको मैंने मिक्स करके रखा था वो मैं डाल रही हूँ। आप चाहो तो ये स्किप कर सकते हो, बट ये डालने से टेस्ट अच्छा रहता है और स्पेशली रेस्टोरेंट्स में
इसी तरह से सर्व किया जाता है।
और इसके साथ दिया जाता है अदरक की चटनी। pesarattu और अदरक की चटनी बहुत ही परफेक्ट कॉम्बिनेशन है। अदरक की चटनी का लिंक मैं आपको description box में दे दूँगी। मैं इसी के साथ बनाने वाली थी, बट वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए मैंने इसको अलग से बनाया है। अब मैंने साइड से डाला है तेल। आप देख सकते हैं डोसा अपने आप किनारे छोड़ रहा है। अगर इस तरीके से डोसा किनारा छोड़ रहा है मतलब आपका डोसा बनके रेडी है। अब मैं इसे निकाल रही हूँ। आप चाहो तो इसे पलट के दोनों तरफ से सेक सकते हो, बट ऐसे भी अच्छा लगता है। अब ये हो गया है, मैं इसको निकाल रही हूँ सर्विंग प्लेट में। सर्विंग प्लेट में निकाल के मैंने इसके साथ सर्व किया है कुंदरू और अदरक की चटनी। अगर कुंदरू की चटनी नहीं भी है तो आप इसे अदरक की चटनी के साथ सर्व करना, बहुत अच्छा लगेगा। अब ये बन गया है। इसी तरीके से मैं और डोसा बना रही हूँ। सेम वैसे ही तवे के ऊपर पानी डाल के टेम्परेचर उसका नॉर्मल किया है टिश्यू पेपर से क्लीन करके। फिर उसके बाद एक स्पून बैटर लिया है, तवे के ऊपर डाला है, डाल के उसको अच्छे से स्प्रेड किया है। स्प्रेड करके फिर उसके ऊपर मैं डाल रही हूँ प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ती जिसको हमने मिक्स किया है वो, और थोड़ा सा जीरा डाल के जैसे ये सिक जाएगा उसके बाद हम लोग इसे निकाल के सर्व करेंगे। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी बना सकते हो, टिफ़िन, ब्रेकफास्ट किसी के लिए भी बना और किसी भी चटनी के साथ सर्व करो, सभी के साथ इसका कॉम्बिनेशन अच्छा लगता है। अब आप भी ये tasty pesarattu बनाइए। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.